जी नमस्कार, सीक्वेंस सीरीज के आज पार्ट सेवन लेके हम आए हैं Creators Super 30 channel पे। ये आपको पार्ट सेवन में हम सिखाएंगे कि अगर एसएन का फॉर्मूला किसी स्टूडेंट को नहीं पता है तो वह डायरेक्ट बना सकता है, और कैसे बना सकता है इसी पर हम प्रश्न लेके आए हैं। आइए आपको क्या करना है, तो पहला क्वेश्चन इसका है, सब लोग अच्छे से देखें, one plus two plus three plus four plus dot dot dot, यहां क्या होगा एन। आपको एस एन निकालने के लिए कोई कैलकुलेशन नहीं करना है, इसका तीसरा टर्म देखना है और इसकी पहला टर्म देखना है। तो तीन में से एक गया तो एक बटे क्या हो गया दो, इसको एक टर्म आगे बढ़ जाना है, n into n plus one और वन इंटू जीरो, यानी एस एन बराबर one by two n plus one. ये वाला आपका तो जीरो ना हो जाएगा। बोलो question number two, one plus three plus five plus seven plus ये dot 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 T N क्या होगा, ये बात को समझो, कितना का डिफरेंस है टू का, यानी यहां पर टू एन डाल दोगे, क्या डाल दोगे, और वन लाना है तो टू एन माइनस वन, कोई दिक्कत। अब यहां एस एन बराबर फॉर्मूला हो जाएगा, ये पांच है, क्या है, पांच में से एक गया तो एक बटे चार, उसको एक टर्म आगे बढ़ेंगे तो टू एन माइनस वन, यहां पर टू एन प्लस वन और वन माइनस यहां पर आपका एक में से दो गया तो माइनस एक। अब एस एन बराबर एक बटे फोर, यहां four n square minus one plus one, one से वन कट गया, चार से चार कट गया, एस एन बराबर एन स्क्वायर, एस एन बराबर आया कि नहीं आया। अब इसी ढंग से और क्वेश्चन को आप करो। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहां पर two plus four plus six plus eight dot dot dot, यहां टू एन, कोई दिक्कत। यहां इसकी तीसरा टर्म देखो, एक टर्म आगे बढ़ना है two n two n plus two, एक बटे चार two n two common n plus one, दो से दो कट गया, एन इंटू एन प्लस वन, कोई दिक्कत।
क्वेश्चन नंबर चार, एक प्लस चार प्लस सात प्लस तीन तीन बढ़ रहा है दस, यहां तेरह, डॉट डॉट डॉट, चार में से एक गया तो कितना हुआ थ्री एन माइनस वन। कोई दिक्कत? अब इसका एस एन जो होगा, सात में से एक गया, यहां छह और यहां थ्री एन माइनस वन और यहां three n plus one minus एक में से तीन गया, एक में से तो कितना हो जाएगा जल्दी बताओ, माइनस टू। अब यहां एस एन बराबर one by six nine square, यहां three n minus three n और माइनस वन और प्लस टू। थ्री एन से थ्री एन क्या हो गया, यानी फाइनल आंसर हो गया एक बटे आठ नाइन एन स्क्वायर और प्लस वन। कोई दिक्कत? अब इससे तुम्हें बेनिफिट क्या है,
वन बाई सिक्स ना होता सर।
यहां गलती लिख दी है, वन बाई सिक्स होगा, बिल्कुल सही जवाब है। अब तुम्हारे पास इससे आपका बेनिफिट क्या है, आप चाहेंगे तो एसएन के बेसिक फॉर्मूला से भी बना सकते हैं, लेकिन एसएन का वह फॉर्मूला आपको केवल एपी के लिए लागू होगा, लेकिन यह जो हम फॉर्मूला बताए हैं ये पोलिनोमियल्स के लिए लागू है। किसके लागू है? पोलिनोमियल्स के लिए लागू है। यही दोनों में अंतर है, यही दोनों में क्या है, अंतर है। आइए हम लोग देखते हैं, अगर क्वेश्चन रहेगा question number five, one into two, two into three, three into four, यहां पर four into five, dot dot dot, यहां डिफरेंस है एक का, क्या क्या है, यानी यहां हो जाएगा n into n plus one. S N बराबर तुम्हें क्या बताया हूं यह बताओ, केमा टर्म देखना है, तीसरा टर्म, यहां तीसरा टर्म तुम्हारा क्या है चार, और इसका पहला टर्म क्या है एक, तो चार में से एक गया तो कितना बचा। अब यहां हल करोगे n into n plus one, एक टर्म बढ़ जाना है तो एन प्लस टू माइनस दो गुने एक गुने जीरो, यानी एक बटे तीन n n plus one n plus two और ये वाला जीरो, एक बटे three n into n plus one और एन प्लस टू। बोलो ऐसा नो। इसी का मार्केट का किताब जो है आपको पहले टी एन निकालेगा, क्या निकालेगा? तो टी एन निकालेगा तो एन स्क्वायर प्लस एन हो जाएगा। एन स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा? इसके बाद समेशन लगाएगा। क्या लगाएगा? और तुमको रट्टा मरवाएगा। तुमको क्या करवाएगा कि समेशन एन बराबर n into n plus one by two और summation n square is equal to n into n plus one two n plus one by six. बोलो यस नो? यानी यहां एस एन हो जाएगा, क्या हो जाएगा? और यहां समेशन एन स्क्वायर करोगे तो n into n plus one और two n plus one by six और यहां n into n plus one by two. अब यहां पर एस एन बराबर तुम्हारा दो और छह का एलसीएम छह हो जाएगा और n into n plus one two n plus one और यहां पर तीन से गुना हुआ तो three n n plus one. अब कॉमन ले लेगा n into n plus one, बोलो यस नो, और यहां हो जाएगा टू एन प्लस यहां थ्री, ये टू एन प्लस वन और थ्री है तो ये फोर हो जाएगा, बटे क्या हो जाएगा सिक्स। अब यहां n into n plus one और दो कॉमन ले लेगा तो यहां n plus two by six, कितना बार में कट जाएगा? तो ये फाइनल आंसर हो गया n into n plus one n plus two by three. बोलो यस या नो? तो आपको बुक और इसमें क्या होगा, दोनों में अंतर होगा। अब क्या होगा, मैं आपको यहां पर कंपेयर करना चाहता हूं कि आपको बहुत याद होगा या जितने शिक्षक हैं, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि समेशन एन का फॉर्मूला उनको याद होगा, समेशन एन स्क्वायर का फॉर्मूला भी याद होगा, समेशन एन क्यू का भी फॉर्मूला याद होगा। गाड़ी फंसेगी समेशन एन फोर का, समेशन एन फाइव का, समेशन एन सिक्स का। इसमें अगर ये क्वेश्चन देने वाला अगर थोड़ा सा टेक्निकली दे दे तो आप कैसे बचेंगे? यहां क्वेश्चन हो जाए one into two into three into four, बोलो ऐसा नो। अगला हो जाएगा two into three into four into five, यहां three into four into five into six, dot dot dot, n into n plus one, n plus two, n plus three. बोलो ऐसा नो।
अब इस फॉर्मूला से बनावेगा तो एन फोर आ जाएगा, क्या आ जाएगा? और चूंकि समेशन एन फोर का फॉर्मूला याद नहीं है, बोलो बना पाएगा? लेकिन हमारे फॉर्मूला से वह विद्यार्थी बना लेगा। केमा टर्म देखना है जल्दी बताओ, तीसरा का लास्ट क्या है जल्दी बताओ, छह, और इसका फर्स्ट क्या है एक, तो छह में से एक गया तो कितना बचा, एक बटे पांच। एक टर्म ही आगे बढ़ जाएगा। तो आपको वीडियो देखने से क्या फायदा मिलेगा ये आपको समझ में आएगा। ये क्लियर है? बोलो। माइनस क्या हो जाएगा, यानी यहां पर चार तीन दो एक जीरो, यानी फाइनल आंसर हो जाएगा एस एन इजकल टू एक बटे पांच n into n plus one n plus two n plus three I N plus four. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यानी तुम कह सकते हो दोस्त कि अगर महाभारत की हम बात करें और श्रीमद् भागवत गीता की बात करें तो अध्याय टू में लिखा हुआ है कि एक तरफ पांडव है, दूसरे तरफ कौरव है। पांडव के संरक्षक भीम है, जिनकी शक्ति सीमित है, दस हजार हाथी के बल के बराबर है, और कौरवा के संरक्षक भीष्म पितामह है, जिनकी शक्ति असीमित है। तो ये फॉर्मूला असीमित है और आपका एसएन का फॉर्मूला आपका सीमित है। एसएन का फॉर्मूला क्या है? एसएन का फॉर्मूला क्या है? बोलो एसएन हो। और यह फॉर्मूला क्या है? असीमित है। यानी कुछ क्वेश्चन को और जवाब हम लोग दे दें और हम देखते हैं तो यहां पर one into two into three, two into three into four, four three into four into five, dot dot dot, n into n plus one, n plus two. S N बराबर यहां पर ये पांच है और एक, एक बटे चार, n into n plus one, n plus two, n plus क्या हो जाएगा, और यहां पर three into two into one into zero, यानी इसकी समेशन क्या हो जाएगी, एक बटे चार n into n plus one, n plus two, n plus three. Yes या नो? अगर मार्केट की किताब के अनुसार बनाते तो आपको पहले टी एन निकालना पड़ता है। तो n into n plus one I n plus क्या होता है टू, यानी टी एन बराबर एन स्क्वायर प्लस एन, यहाँ n plus two, T N बराबर हो गया n cube n square two n square two n, T N बराबर n cube three n square यहाँ टू एन। अब समेशन लगाएंगे, क्या लगाएंगे? तो यहां पर पेन चेंज, तो टी एन बराबर आया n cube three n square two n, summation T N summation n cube three into summation n square two into summation, यानी एस एन बराबर इसकी फार्मूला वैल्यू पता है n into n plus one by two का होल स्क्वायर, यहाँ पर n into n plus one और two n plus one by six और two n into n plus one by two. बोलो यस या नो? अब कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? तो मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए लोगों को बने रहें, लोगों को प्रेरित कीजिए कि आप मैथमेटिक्स के भीष्म पितामह से कर रहे हैं, जिनकी मैथ के मामले में शक्ति असीमित है और पांडवों के संरक्षक भीम है जिनकी शक्ति सीमित है। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए बने रहें।